जो और मूंग दाल पॉंगल बनाने का समय 35 से 40 मिनिट वीकुक वेज आपके लिए लाए हैं दक्षिन भारत के इस पोश्टिक पकवान को बनाने की विधी आईए देखे जरूरी सामगरी तीन चौथाई कटोरी जो धो कर छान ले सवार्ने के लिए हमें चाहिए नारियल का बुरादा और मेवे रसोई के बरतनों में से एक प्रेशर कुकर, दो पैन, परोसने के लिए थाल या कटोरा पूर्व तैयारी के लिए एक पैन में गुड डाले और एक चौथाई कटोरी पानी मिला कर पिगला ले अब एक दूसरे पैन में घी डाल कर किश्मिश और काजु को भून ले मुख्य तैयारी के लिए एक प्रेशर कुकर में मूंग डाल डाले और कुछ मिंटों के लिए भून ले अब उसमें जौ और पानी मिलाए और चार से पाच सीटियां आने तक पका ले जब जौ और मूंग डाल पक जाए तो इसमें गुड का पानी मिलाए और पांच-छे मिनिट तक पकाएं अब इसमें डाले बादाम का दूद, इलाइची पाउडर, सूखा अद्रक पाउडर और एक चिटकी नमक हल्का उबाल आने दे और जरूरत पड़े तो और गुड का पानी मिलाए मिश्रन को एक साथ मिलाते रहे जब तक वह गाड़ा ना हो जाए अब इसमें भुने हुए काजू और किश्मिश मिलाएं और लीजिए तैयार है स्वादिष्ट पोंगल नारियल के बुरादे और मेवे से सजा कर अपनी पसंद अनुसार गरम या ठंडा परोसे और अपनी प्रियजनों को टिफन में भी दे तो जल्द ही यह पोंगल बनाए और इसकी तस्वीर खीच कर हमारे फेस्बुक पेज फेस्बुक डॉट कॉम स्लाश वीकुकवेच पर अपलोड करें और अपनी सुझाफ हमें इन्फो अट वीकुकवेच डॉट कॉम पर भी जरूर भीजें